आज हम बनाएंगे rajasthani masala bati. हम एक टेस्टी aloomasala तैयार करेंगे और उसे इस बाटी में स्टफ़ करेंगे। इसकी खास बात है कि इसे हम बनाएंगे बिना ओवन, तंदूर या फिर कुकर कढ़ाई के, एकदम नए तरीके से। ये बाटी इतनी टेस्टी बनती है कि इसे अगर आपने खा लिया तो आप समोसा कचौरी तो भूल ही जाएंगे। स्वागत है आपका Swadya Rasoi में। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधी कटोरी ताज़ी हरी मटर को थोड़ा बॉईल कर लिया था। इसे मैंने उबलते हुए पानी में डालकर दो तीन मिनट पका लिया था। अब यहाँ मैंने उबले हुए आलू लिए हैं जिन्हें मैंने मैश कर लिया है। ये दो कटोरी उबले हुए आलू हैं। बाटी का आटा लगाने के लिए मैं यहाँ गेहूँ का आटा ले रही हूँ, दो cup. मैंने ये चक्की का पिसा हुआ आटा लिया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे आधी चम्मच, अजवाइन डालेंगे आधी चम्मच। इस तरह क्रश करके डालें, उससे फ्लेवर और अच्छा आता है। आधी चम्मच Kasuri methi डाल देते हैं। अब यहाँ पे मैं Baking soda डाल रही हूँ, जो खाने वाला मीठा सोडा होता है वो दो चुटकी डालेंगे। बाटी को खस्ता बनाने के लिए मैं यहाँ थोड़ी सूजी ऐड कर रही हूँ। दो बड़े चम्मच मैंने सूजी यहाँ मिला दी है। अब हम इसमें घी डालेंगे, देसी घी डालेंगे इसमें चार से पाँच चम्मच। मैंने यहाँ चार चम्मच डाला है। अगर आटे में आप अच्छी तरह देसी घी मिला देंगे तो बाटी एकदम परफेक्ट बनेगी, क्योंकि हम इसे सेकने वाले हैं बिल्कुल नए तरीके से, जिसमें घी या तेल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब यहाँ बाइंडिंग चेक कर लें और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और आटा गूंद लें। बाटी के लिए जब हम आटा गूंदते हैं तो थोड़ा सख्त गूंदते हैं, तो इसे आप ध्यान रखें कि थोड़ा हार्ड हो। ऊपर से थोड़ा सा घी डाला है मैंने और अच्छी तरह इसको कोट कर दिया है। अब हमें आटे को रेस्ट देना है, तो यहाँ मैं अच्छी तरह एक लेयर लगा के दस मिनट के लिए इसको हम ढककर रख देंगे। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ मैंने दो चम्मच तेल डाला है कढ़ाई में। अब इसमें हम डालेंगे ज़ीरा आधे चम्मच और थोड़ी सी हींग। इसी के साथ मैं यहाँ पे अदरक और हरी मिर्च डाल रही हूँ। बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च यहाँ पे मिला देंगे और इसे भी फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे हल्दी आधी चम्मच। तो वैसे तो हम मटर और आलू दोनों बॉइल्ड यूज़ कर रहे हैं, तो इन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो मटर डाल के इसको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। मटर यहाँ पे बहुत ज़्यादा हमें गलानी नहीं है, इसलिए मैंने इसको हल्का सा बस सौटे ही किया है। अब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। उबले हुए आलू हैं तो बस हमें केवल मसालों के साथ थोड़ा भूनना है और इसे हमें पकाने की भी ज़रूरत नहीं है। और ये स्टफिंग बहुत ही फटाफट से तैयार हो जाती है। मसाले ऐड करेंगे इसमें, तो मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ आधी चम्मच। इसी के साथ धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच। गरम मसाला आधी चम्मच डाल देते हैं। मसाले को और चटपटा बनाने के लिए मैं यहाँ एक चम्मच चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। थोड़ा अमचूर पाउडर भी डालेंगे, आधी चम्मच नमक भी डाल देते हैं। बस सारे मसाले हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अगर आप सारे ingredients की लिस्ट चेक करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है।
अब एक मिनट तक इन मसालों को अच्छी तरह आलू और मटर के साथ भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए और बहुत बढ़िया सी इसमें से खुशबू आनी स्टार्ट हो गई है। तो ये हमारा स्टफिंग का मसाला तैयार हो गया है। ऊपर से इसमें फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे। अब ये बिल्कुल आलू समोसा, आलू मटर की कचौरी, उसकी जो स्टफिंग बनाते हैं हलवाई लोग, बिल्कुल वैसी ही स्टफिंग बनके तैयार हुई है। अब हम आटा चेक कर लेते हैं। इसमें जो हमने सूजी डाली है वो अच्छे से फूल गई है। अब इसमें से हम थोड़ी-थोड़ी लोई लेंगे और उसे हथेलियों से स्मूथ कर लेंगे। तो ये सब तरफ से एकदम स्मूथ है। अब इसे हमें फैलाना है क्योंकि बीच में हमें स्टफिंग रखनी है। तो इस तरह से आप फैलाते जाएं, बीच में हमें रखनी है स्टफिंग। तो मैंने ये मसाला जो है इसकी बॉल बना ली है इस तरह से। इसको बीच में रख के अब हमें जो एजेस हैं उनको अच्छे से सील करना है। तो अंगूठे से दबाते हुए स्टफिंग को अंदर करें और किनारों को उठाते हुए इस तरह से सील कर दें। बाटी को स्टफ़ करने का ये सबसे आसान तरीका है। एक्स्ट्रा आटा हटा दें और फिर चेक करें कहीं पे भी क्रैक्स ना हो। अगर आपको लगे कहीं पे ज़्यादा क्रैक्स हैं तो उनको स्मूथ कर दें। तो इस तरह से ये परफेक्ट लोई बन गई है। मैं थोड़ी सी इस पर मार्किंग लगा रही हूँ, ऐसा किया जाता है क्योंकि जो सादी बाटी है उससे ये थोड़ी सी डिफरेंट लगे। तो बस फटाफट से मैंने सारी बाटियाँ स्टफ़ करके तैयार कर ली हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इन्हें बनाने वाले हैं अप्पम मेकर में। तो जैसा मैंने आपको बताया कि हम बहुत अलग तरीके से ये बाटी बना रहे हैं, तो अप्पम मेकर में अगर आप बनाते हैं उसमें बहुत कम ऑयल लगता है और इतनी फटाफट से 10 मिनट में आप ये बाटी बना के तैयार कर सकते हैं। हमने ऑलरेडी देसी घी डाला था मोइन में, तो यहाँ पे हम बस केवल ब्रश से हल्का सा ऑयल लगा रहे हैं। ऐसी ही क्विक और टेस्टी रेसिपीज़ और देखने के लिए फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। ऑयल लगा के अब इसे ढक के रख देंगे हम। दो मिनट बाद इसको चेक करेंगे। अब बाटियों को पलट के देख लेते हैं। तो देखिए एकदम सुनहरी सी ये सिक रही हैं। तो इस तरह से हमें पलटते जाना है और फिर से इसको ढक के पकाना है। तो फिर से ढक के रख देते हैं दो मिनट के लिए। इसी तरह से चेक करते हुए मैंने पका लिया है। करीब पाँच से सात मिनट लगते हैं और ये बाटियाँ एकदम बढ़िया सी सिक जाती हैं। देखिए कितनी बढ़िया सुनहरी सिक गई हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें जो क्रैक्स आ रहे हैं, ये हमने जो बेकिंग सोडा ऐड किया उसकी वजह से ये खस्ता बनी है एकदम। इसका मतलब ये परफेक्ट सिक गई है अंदर तक। देखने में भी एकदम बढ़िया लग रही हैं और खाने में तो इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया है। आप ऐसे ही इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये एक परफेक्ट स्नैक है। बिना ओवन, बिना तंदूर, बिना कढ़ाई या कुकर के आप ये गेहूं के आटे से टेस्टी मसाला बाटी बना के तैयार कर सकते हैं, जिसे सभी पसंद करेंगे। ये राजस्थानी मसाला बाटी बनकर तैयार हो गई है। इसे आप सर्व कर सकते हैं लहसुन की चटनी या फिर मसाले वाली दाल के साथ। आप देख सकते हैं ये कितनी खस्ता बनी है और जो आलू मटर का मसाला हमने अंदर स्टफ़ किया है ये इतना टेस्टी लगता है कि इसे आपने एक बार खा लिया तो आप समोसा कचौरी तो भूल ही जाएंगे। राजस्थानी दाल बाटी चूरमा तो आपने बहुत बार बनाया होगा, एक बार ये bharwabati ज़रूर बनाकर देखें। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि जैसे ही हम कोई नई रेसिपी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आए। देखते रहें Swadya Rasoi, जहां है स्वाद भी और सेहत भी।